हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। और ये जो क्लिप देख रहे हैं आप, ये है उमर गांव की। हम लोग गए थे अपने बंगलों पे, तो वहाँ का मॉर्निंग का व्यू है ये। काफ़ी अच्छा लग रहा था। मैंने सोचा अपना ब्लॉग भी स्टार्ट कर दूँ। यहाँ पे मैं वॉक कर रही थी और बच्चे थे तो थोड़ी मस्ती भी हो रही थी।
ऑन किया क्या वीडियो?
हाँ थोड़ा सा ले लो ना।
ये वापी का ही है, जो फैक्ट्री दमन फैक्ट्री दमन वापी उधर से बंद हुआ है।
हम्म हम्म। हाँ तो वो जो जो ये मटेरियल देते हैं ना इसका, उन लोग को पकड़ पकड़ उसको बोल कि उसको पकड़े जो जेसीबी का रिपेयरिंग का काम करता है ना, उसको पकड़ेगा, वो पूरा उसको बताएगा कौन कौन उसको
वो असली है कि नकली है, वो क्या है?
बल बल का
असली है।
अरे बाप रे, सच में मुझे लगा खिलौने का है।
हाँ।
नहीं रे, खिलौना नहीं है, असली है।
नहीं नहीं। बल।
अरे मैं उधर कपड़ा फैलाने वाली थी। क्या है?
अच्छा वो गिर गई।
हाँ।
गिरगिट।
तो क्या कर, हाँ चल।
अरे बाप रे।
उधर कपड़ा डाल दो ना ऊपर, ये वो
हाँ मैं सोची ये पास में है, इधर डाल दूं।
पकड़ के लाऊं?
नहीं नहीं, कोई जरूरत नहीं है।
तो बहुत दोस्त आदमी होते हैं।
हाँ अब मैं रिकॉर्ड करके उसको पास से कूदेगा नहीं ना।
और हाँ, जल्दी जल्दी कर दो, अच्छा है, खड़ा भी रहे एक एक हाँ, वो उड़ी मारने वाला है।
मस्त एक्शन में खड़ा है वो। हम्म।
मुझे लगा ना वो बाबू का कोई टॉय जैसे नहीं लेते हैं वो है।
हाँ हाँ मालूम है। वो नहीं।
अरे, कितना भयानक लग रहा है।
अरे बाप रे,
हाँ ये उड़ी मारता ही है।
भाग गया। फिर मैं आ गई इधर और गार्डन में काफ़ी अच्छा लगता है सुबह के टाइम पे वॉक करो और बैठो इधर। तो मैंने सोचा इधर का भी थोड़ा बहुत क्लिप ले लूँ, आप सबके साथ शेयर करूँ। और उसके बाद आगे मैं दिखाती हूँ। यहाँ पे काफ़ी फूल वगैरह थे। तो अभी आगे जाके ना मैं दिखाऊंगी हमारे दूसरे वाले बंगलों का जो काम चल रहा है, दूर से ही दिखाऊंगी। और जब वो पूरा अच्छे से बन के तैयार होगा तो उसका पूरा होम टूर करेंगे एक दिन, तो वो वीडियो भी मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी। तो इधर के साइड से ना मेरा दूसरा वाला बंगलो भी दिखता है। अभी मैं आगे चल के आपको दिखाती हूँ। पहले तो थोड़ा बहुत इधर से भी रिकॉर्ड कर लूँ। यहाँ पे ना जो गुड़हल का फूल है वो काफ़ी आया हुआ था और सुबह के टाइम बहुत अच्छा लग रहा था। काफ़ी देर तक मैंने वॉक किया था, उसके बाद मैंने सोचा कि थोड़ा अपना ब्लॉग भी स्टार्ट कर लूँ।
और सुबह के टाइम ना इधर बहुत अच्छा लगता है, चिड़ियों की आवाज़ आती है और काफ़ी अच्छा लगता है। इस टाइम पे मौसम भी बहुत ठंडा था। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, ये जो तालाब दिख रहा है ना, इसके पीछे जो मतलब मैं दिखाती हूँ आपको, थोड़ा सा जूम करूँगी। ये तो रोड गया है पूरा। उसके बाद ये जो तालाब के ना बाद वाली दीवार पे थोड़ा थोड़ा दिख रहा है ना, उधर ही है। तो अभी उसमें पूरा काम चल रहा है, पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है। अभी मैं कैमरा थोड़ा सा जूम करूँगी तो शायद कुछ दिखे। हाँ, ये आप देख सकते हैं, अभी ये दिख रहा है। तो ये हमारा दूसरा बंगलो है, इसका काम चल रहा है। बहुत ही जल्दी इसका वीडियो मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी।
और अब मैं आ गई हूँ इधर, यहाँ पे सानी सॉरी शेफाली और उसके डैडी हैं। शौर्य और सानिया अभी सोए हुए हैं। हम लोग बैठ के इधर बात कर रहे थे।
और यहाँ पे हम लोग बैठे थे। उसके बाद अभी मैं दिखाती हूँ आप सबको, यहाँ पे जो पेड़ है उसमें काफ़ी आम लगे हुए हैं। तो अभी मैं दिखाती हूँ, इधर के साइड में ना जो पेड़ है आम का, उसमें काफ़ी आम आए हुए थे। और चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। इस टाइम पे शेफाली मेरे साथ आई थी और मैं बता रही थी कि देख, मतलब मैं उसको एक्सप्लेन कर रही थी और वो मेरी वीडियो बना रही थी। अभी तो काफ़ी आम ना पूरा टूट चुके हैं, नहीं तो बहुत ज़्यादा आम आया था इसमें। और स्टार्टिंग में जब मैं आई थी ना तो मैंने रिकॉर्ड नहीं किया था, तब भी मतलब अभी भी इतना है, इसके पहले बहुत ज़्यादा था। अभी तो काफ़ी टूट के झड़ चुके हैं, काफ़ी तोड़े गए हैं। और इस साइड मिट्टी है और दूसरे साइड ना बैगन, गोभी ये सब सब्जियां लगी हुई हैं, वो भी मैं दिखाती हूँ आपको। मैं पूरा उधर से नहीं ले रही थी क्योंकि वो जो झाड़ से निकला था ना, मुझे डर लग रहा था इधर ही गया होगा, मुझे बहुत डर लग रहा था, इसलिए मैं दूर दूर से ही सब बता रही थी। और ये आप देख सकते हैं, इधर बैगन है, गोभी है, गाजर भी लगे हुए हैं। तो बैगन बहुत अच्छे अच्छे ताज़े ताज़े हैं बिल्कुल।
जो खेत से तोड़ के सब्जियां होती हैं ना, उसकी सब्ज़ी बनाओ तो बहुत ही अलग टेस्ट आता है। और अब मैं आ गई थी किचन में, क्योंकि चाय पीने का मन था, तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ चाय अपने लिए और शेफाली के लिए और मेरे हस्बैंड के लिए। तो चाय लेके अब मैं बाहर आ गई हूँ। थोड़ी देर हम लोग यहाँ पे बैठे, चाय वाय पिए, उसके बाद हमें निकलना था मार्केट के लिए। और यहाँ पे जो मार्केट है वो भी पास में है और काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें मिलती हैं। तो आज हम लोग जाने वाले हैं मार्केट देखने के लिए कि यहाँ पे क्या-क्या है और क्या-क्या लेना है। तो अब हम लोग निकल रहे हैं, मैं, शेफाली और मेरे हस्बैंड। तो यहाँ का जो मार्केट है ना वो काफ़ी सस्ता लगता है कुछ कुछ चीज़ों के मामले में, जैसे हमें सब्ज़ी वगैरह लेना होता है, फ्रूट्स लेना होता है तो काफ़ी बहुत ही कम रेंज में मिलता है, बहुत ही कम प्राइस में मिलता है। और अपने नए वाले बंगलों के लिए कुछ कुछ चीज़ें देखनी थी तो हमने सोचा कि अभी चलते हैं। तो इसके पहले ना हम लोग जाके पहले जो सामान लेके आए थे ना वहाँ छोड़ना था, नए वाले बंगलों पे जहाँ पे काम चल रहा है तो वहाँ जाएँगे, वहाँ पे सामान छोड़ देंगे, उसके बाद मार्केट के लिए निकलेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का व्यू है और बिल्कुल समुद्र के एकदम पास में है और बहुत अच्छी मतलब जगह बहुत अच्छी है, बहुत सुकून मिलता है यहाँ पे आके। और काफ़ी चीज़ों की ना शूटिंग वगैरह इधर होती है, बहुत से वेब सीरीज़ की भी शूटिंग हुई है। इसके पहले मैंने अपने चैनल पे जो ब्लॉग अपलोड किया था बहुत पहले, तो उसमें मैंने बताया था ना कि रामायण और महाभारत की भी शूटिंग इधर ही हुई थी। तो अब हम लोग आ गए हैं बिल्कुल बंगलों के पास में और इधर जो तालाब था ना उसका भी ब्यूटिफिकेशन चल रहा है, तो ये सब बाउंड्री वगैरह बन रही हैं। और ये है हमारा बंगलो जिस पे काम चल रहा है। ये पूरा होने के बाद ना मैं इसका पूरा होम टूर कराऊंगी आप सबको। और ये भी ना बीच के बिल्कुल पास में ही है। तो यहाँ पे अभी हम लोग रुकेंगे और जो सामान वगैरह है वो सब दे देंगे, क्योंकि यहाँ पे जो वर्कर है काम कर रहे हैं उन्होंने बोला था, तो हमने सोचा कि आए हैं तो यहीं पे छोड़ दें, बाकी तो वो लोग ले लेंगे। तो दूर से थोड़ा मैं ये दिखा देती हूँ, कुछ इस तरीके से दिखता है हमारा दूसरा वाला बंगलो। चारों तरफ जो बाउंड्री वगैरह थी वो अच्छे से हो गई है, मिट्टी भी यहाँ पे पूरी पड़ चुकी है, प्लास्टर वगैरह होना अभी बाकी है। देखते हैं कब तक मेरा ये काम कंप्लीट होता है। और यहाँ मैं थोड़ा पास से दिखा रही हूँ, अंदर अभी इसका पूरा मैं नहीं दिखाऊंगी, वो तो पूरा होने के बाद ही दिखाएंगे। पूरा अच्छे से पूरा वीडियो बना के मैं होम टूर कराऊंगी आप सबको। तो प्लीज़ मेरे ब्लॉग को फुल वॉच करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए, अच्छा लगे तो उसको शेयर भी कर दीजिए। साथ ही मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, जिससे थोड़ा मुझे मोटिवेशन मिले, ताकि मैं कंटिन्यू आप सबके साथ वीडियो ब्लॉग सब शेयर करती रहूँ। तो अभी यहाँ पे जो सामान देना था वो दे के अब हम लोग निकल चुके हैं मार्केट के लिए। और बहुत ही अच्छी जगह है। और हमारा जो ये दूसरा वाला बंगलो है ना, वो बिल्कुल स्टूडियो के पास में है। हमारे बंगलो के जो बगल की दीवार थी ना, वो स्टूडियो की दीवार थी और स्टूडियो को भी अभी तोड़ दिया गया है, फिर से वो बनने वाला है नया सेट।
तो हम लोग मार्केट गए थे और मार्केट का तो ज़्यादा कुछ कवर नहीं किया, बस ऐसे रोड का थोड़ा थोड़ा व्यू मैंने लिया है। और उसके बाद हम लोग आएँगे वापस क्योंकि यहाँ पे हम लोग को टाइल्स वगैरह जो देखना था और क्या बोलते हैं, सनमाइका और प्लाई वगैरह देखना था, मार्बल भी पसंद करना था तो वो सब करने में ना बहुत ज़्यादा लेट हो गया था। तो वो सब चीज़ें मैंने रिकॉर्ड नहीं की क्योंकि वीडियो मेरा बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता। तो उसके बाद हम लोग निकले हैं वापस घर पे आने के लिए क्योंकि सुबह से हमने नाश्ता वगैरह नहीं किया था। तो इधर से हम लोग नाश्ता वाश्ता लेके आए कि घर पे जाके करेंगे। बच्चे भी घर पे थे, शौर्य और सानिया घर पे थे, मैं और शेफाली उसके डैड, इतने लोग हम लोग आए थे। तो अभी हम लोग निकल गए हैं घर के लिए। और यहाँ पे हम लोग खा रहे हैं वड़ा पाव और चटनी है। समोसा शायद नहीं हो पाया था। हाँ समोसा ख़त्म हो गया था क्योंकि बहुत ज़्यादा लेट हो गया था। तो यहाँ पे ना वड़ा पाव चटनी और ये वड़ा पाव के साथ में ना छः तरह की चटनी दी थी, दिए थे मतलब जहाँ से आया था ये, बहुत ज़्यादा टेस्टी था। तो हम सबने नाश्ता किया और उसके बाद यहाँ पे क्रिकेट चल रहा था। तो यहाँ जो गाँव के लोग हैं ना, उनका टूर्नामेंट वगैरह होता है। तो अपना वो लोग क्रिकेट खेल रहे थे बाहर। बड़ा सा ग्राउंड है तो यहाँ पे हमेशा होता रहता है क्रिकेट मैच वगैरह, टूर्नामेंट वगैरह चलता रहता है। तो मैंने सोचा ये थोड़ा रिकॉर्ड कर लूँ और उसके बाद यहाँ ना चूल्हे पे मेरे हस्बैंड बना रहे हैं मटन, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाते हैं। तो अभी ये चूल्हे पे बनाना स्टार्ट किए थे और <laughs> शेफाली और हम लोग बैठ के बात कर रहे थे। और वाकई में ना मेरे हस्बैंड जो मटन बनाते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाते हैं। तो अक्सर होता है कि हम लोग जब उमर गाँव आते हैं ना, चूल्हे पे वो अपने हाथ से बनाते हैं और सबको बहुत पसंद आता है। तो साथ में हम लोग भी बैठे थे, बातें कर रहे थे और काफ़ी लेट हो गया। अभी ये दोपहर का टाइम है, शायद ये एक से डेढ़ के बीच का टाइम है। ये सब बन रहा था तो काफ़ी लेट हो गया था। मार्केट से भी आने में हमें बहुत ज़्यादा लेट हुआ था, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया। और अभी मैं दिखाती हूँ कि ये मटन का जो कलर है, ये आप देख सकते हैं। तो ये रेडी हो चुका है बस पाँच दस मिनट में ना। अब हम इसे उतार के साइड में रख देंगे। तो अभी यहाँ पे हमने डाल दिया है धनिया और देसी घी। और उसके बाद ये आप देख सकते हैं, ये ना बिल्कुल सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। तो सबको भूख बहुत ज़्यादा ज़ोरों की लगी थी तो फटाफट सबने खाना वाना खा लिया। उसके बाद हम लोग रेस्ट करने गए। तो यहाँ पे अभी ना ये शाम का टाइम है, साढ़े छः से सात के बीच का टाइम है और शाम का ये ये जो व्यू है ना, बहुत ही प्यारा लग रहा था। कैमरे में वो उतना ज़्यादा खूबसूरत नहीं लग रहा है, रियल में ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। तो मैंने ये रिकॉर्ड किया है। और शाम के टाइम पे, सुबह के टाइम पे यहाँ का जो व्यू होता है ना, बहुत ही अलग होता है, बहुत ही खूबसूरत होता है। तो अक्सर हम लोग बैठते हैं यहाँ पे, बात बात करते हैं और कभी-कभी रात को ना खाना खाने के बाद ग्राउंड में वॉक भी करते हैं, तो बहुत ही अच्छा लगता है। और आप सबको हम मेरा ये ब्लॉग कैसा लगा, होप आप सबको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए। और यहाँ पे ना आ गई थी जलेबी, क्योंकि यहाँ का जो पास का ना लोकल मार्केट है वहाँ पे बहुत टेस्टी मिलती है।